Hey what's up guys, you watching TechSeet। दोस्तों, आपके साथ कभी ना कभी ऐसा हुआ होगा कि आपके फ़ोन में कोई इंपॉर्टेंट डेटा हो, चाहे वो फोटो हो, कोई वीडियो हो, और वो गलती से डिलीट हो गया, या फिर आपके फ़ोन का मेमोरी कार्ड खराब हो गया हो, या फिर आपका फ़ोन चोरी हो गया हो, या किसी भी रीजन से आपका इंपॉर्टेंट डेटा लॉस्ट हो गया हो। तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे 5 एप्लीकेशन बताने वाला हूँ जिन्हें यूज़ करने के बाद आप अपना डेटा online save कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आप 2 GB से लेकर 15 GB तक ऑनलाइन डेटा सेव कर सकते हो और ये बिल्कुल फ्री है। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल भी मैटर नहीं करता है कि आपका जो फ़ोन है वो चोरी हो गया हो या फिर मेमोरी कार्ड का डेटा खराब हो गया हो या व्हाटएवर कोई भी रीजन रहा हो, आपका डेटा हमेशा सेफ रहेगा ऑनलाइन और इसे बाद में आप डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे तो आप लैपटॉप से या फिर कंप्यूटर से या फिर किसी भी मोबाइल से। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी स्मार्टफोन से जुड़ी हुई वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो मुझे नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं और प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हम सबसे पहले अपनी पहली एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर जो पहली एप्लीकेशन है वो हमारी dropbox है। तो इसके अंदर जो मुझे खास बात लगी वो ये है कि इसके अंदर आप 30 तरह की अलग अलग फाइलें जो हैं अपलोड कर सकते हैं और इसे लॉगिन करने के लिए सिर्फ आपको गूगल अकाउंट या फिर आप एप्पल आईडी से भी इसे लॉगिन कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसके अंदर आपको 2 GB का जो है वो फ्री स्टोरेज मिलेगा। और इसका जो अगर आप इसका प्रीमियम वर्जन लेते हैं तो यहाँ पर जो है आपको 3 TB तक का जो है मिल सकता है डेटा यूज़ करने के लिए। तो दोस्तों, इसे लॉगिन करने के लिए सिर्फ आपको अपना एक ईमेल अकाउंट जो है वो सेलेक्ट करना होगा, ये ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाता है। तो इसमें सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर अपना एक ईमेल एड्रेस जो है सेलेक्ट करके। तो सबसे पहले हमें इंटरनेट ऑन करना होगा। तो यहाँ पर बस सिंपली आपको किसी भी अकाउंट पर जो है वो Click करना है। इसे अलाउ कर देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी ये हमारा लॉगिन हो रहा है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है मेरा जो नाम है वो उसने ऑटोमेटिक उठा लिया है और यहाँ से मैं इसे एग्री कर सकता हूँ उसकी टर्म्स कंडीशन। उसके बाद आपको मैं इसका इंटरफेस दिखा देता हूँ फटाफट से। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो dropbox प्लस है यानी कि इसका प्रीमियम मेंबरशिप, वहाँ पर आपको 2 TB का जो है डेटा मिल सकता है और साथ ही साथ आप उसमें 3 डिवाइस पे लिंक कर सकते हो। और जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे यहाँ पर फर्स्ट टाइम लॉगिन करा तो ये मुझे फ्री ट्रायल भी दिखा रहा है 30 दिनों के लिए। तो मैं यहाँ पर ट्रायल नहीं लूँगा, मैं जस्ट आपको 2 GB का जो है नॉर्मल दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर ऑटोमेटिक आप कैमरा जो रोल्स हैं उसे बैकअप मोड पर लगा सकते हो। और ये दिखा रहा है कि यहाँ पर आप अपने कंप्यूटर को भी इसमें कनेक्ट कर सकते हो और सारी फाइल्स जो हैं, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है 2 GB का जो डेटा है वो हमें फ्री मिल चुका है हमारी आईडी पर। तो अगर आपको कोई भी फाइल इसमें ऐड करनी है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। जस्ट आप प्लस के बटन पर Click करेंगे, यहाँ पर आ रहा है upload file, take photo, scan document, यहाँ पर सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो हम अपलोड फाइल पे Click करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हमारे रिसेंट जो है जितनी फाइल्स हैं वो दिख जाएंगी। फॉर एग्जांपल आपको मैं एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर ये वाली जो है एक फ़ोटो अपलोड करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए हमारी जो फ़ोटो है वो यहाँ पर अपलोड हो रही है। ये देखिए हमारी 4 MB की जो फ़ोटो थी ये जो है अपलोड हो चुकी है। और अगर हम जाते हैं यहाँ पर होम पर तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये दो जो फाइलें हैं ये तो हमारी dropbox की तरफ से, इन्हें आप डिलीट कर सकते हैं यहीं से ही।
तो इस तरह से आप डिलीट कर सकते हैं। और अभी जो मैंने फ़ोटो अपलोड करी है वो ये फ़ोटो है, ये देखिए ये फ़ोटो मैंने अपलोड करी है यहाँ पर dropbox में। लेकिन यहाँ पर जो है मुझे इसकी ड्रॉबैक ये लगी है कि अगर यहाँ पर गलती से मान लीजिए हमने कैमरा को एक्सेस दे दिया है यहाँ पर फ़ोटोज़ में जाके, तो जितनी हमारी कैमरा का जो बैकअप होंगे वहाँ पर डुप्लीकेट फ़ोटो ये नहीं बताएगा कि यानी कि मान लीजिए अभी ये फ़ोटो अपलोड हो गई है और अगर हम दोबारा से अपलोड कर देते हैं तो ये डुप्लीकेट फ़ोटो नहीं बताएगा। ये थोड़ा सा ड्रॉबैक लगा है, इसलिए मैं आपको बताता हूँ आप इसकी दूसरी एप्लीकेशन जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों हम बात करते हैं अपनी दूसरी एप्लीकेशन की। तो जो दूसरी एप्लीकेशन है वो है हमारी वन ड्राइव। तो बेसिकली गाइस जो वन ड्राइव है ये माइक्रोसॉफ्ट की ड्राइव है। तो जस्ट मैंने इसे डाउनलोड करा हुआ है और मैंने इसमें जो है लॉगिन भी करा हुआ है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसमें ऑलरेडी लॉगिन करा हुआ है। तो दोस्तों इसमें सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगी, यहाँ पर एक आपको पर्सनल वॉलेट भी मिलता है जिसके अंदर आप सिक्योरिटी भी लगा सकते हैं, यानी कि पैटर्न वगैरह, फिंगरप्रिंट सेंसर, सारी चीज़ें आप लगा सकते हैं। और साथ ही साथ इसके अंदर आपको 5 GB का फ्री डेटा मिलता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मैंने लगभग इतना जो KB data use कर रखा है 5 GB में से। और सबसे अच्छी बात है कि इसके अंदर जो अगर आप इसे अपग्रेड करते हैं तो आपको 1 TB तक का डेटा आप इसमें अपग्रेड कर सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ इसमें ये लगती है मुझे कि इसके अंदर जो माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस है, यानी कि ऑफिस 365, यानी कि जब भी आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वगैरह पे काम करते हैं तो यहाँ से उसे लॉगिन कर सकते हैं। आपकी जितनी भी सारी जो फाइल्स हैं वो आप सारे कंप्यूटर्स में या फिर सारे मोबाइल्स में, मल्टीपल डिवाइसेस में आप एक्सेस कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, आप सिंपली दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसका इंटरफेस। आप जैसे इस फोटो पे Click करते हैं तो ये क्या करता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के लिए बता रहा है, बट हम क्या करेंगे यहाँ पर अपनी जो है फाइल्स जो हैं वो अपलोड करेंगे। तो हम प्लस वाले बटन पर Click करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप सिंपल सा इंटरफेस देख सकते हो। या तो आप कोई डॉक्यूमेंट स्कैन कर सकते हो, या फिर जैसे मैंने अभी आप बताया कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जितने भी आपके डॉक्यूमेंट होते हैं, मान लीजिए अभी आप एक्सेल पे यहाँ पर काम कर रहे हैं और वही चीज़ आपने यहाँ पर अगर कनेक्ट कर दी है, अगर वही चीज़ अपने आप पीसी पे आप काम करते हैं तो जो भी डेटा आप उसमें एडिट करेंगे वो ऑटोमेटिक यहाँ पर भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम करेंगे अपलोड अ फाइल। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, यहाँ पर हम एक अपनी रिसेंट ऐप में से जाके कोई फाइल सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप पूरी की पूरी कोई भी अपना जो है फ़ोन में से कुछ भी डेटा जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो एग्जांपल के तौर पे मैंने यहाँ पर एक फ़ाइल जो है सेलेक्ट कर ली है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी जो फाइल है वो अपलोड हो रही है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो फाइल है ये अपलोड हो चुकी है सक्सेसफुली। तो इन फ्यूचर अगर आपको इस फाइल की फिर से ज़रूरत पड़ती है, यानी कि इस फोटो को फिर से ज़रूरत पड़ती है, तो आप यहीं से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर इसका जो लिंक है, शेयर वाला लिंक, ये किसी को भेज भी सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं आप इस जो लिंक है किसी को भी कहीं भी सेंड कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह से जो आपका डेटा है ये सारा का सारा ऑनलाइन सेव रहेगा। कभी भी दोस्तों यहाँ पर चांस आपको अब नहीं रहेगा कि आपका डेटा जो है लॉस्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। दोस्तों हम अपनी तीसरी एप्लीकेशन की बात करते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। आपको जस्ट प्ले स्टोर पर जाके box टाइप करना है।
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक box एप्लीकेशन है और इसकी अच्छी बात मुझे ये लगी कि इसमें आपको 10 GB का डेटा मिलता है यूज़ करने के लिए। तो फिलहाल जो है मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लॉगिन करा हुआ है जैसे कि आप देख सकते हैं, और यहाँ पर आप स्टोरेज भी देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें 10 GB data जो है ये दिखा रहा है और अभी जो मैंने यूज़ कर रखा है डेटा वो लगभग 30 GB data use करा है। तो इसकी सबसे अच्छी बात मुझे क्या लगी वो ये है, फॉर एग्जांपल अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मैं सबसे पहले जाऊँगा अपनी जो है फ़ोटोज़ एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पर जो है मैं एल्बम पे जाने के बाद जैसे ही हमारी जो ये वीडियो है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी मेरे पास एक 7 सेकंड की वीडियो है, सेकंड की है, आप शायद देख पा रहे हो। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसे डायरेक्ट यहाँ से शेयर करूँगा। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं box, तो जैसे मैं box पे सेंड करता हूँ यहाँ पर दिखाता है एक्चुअल साइज़ पे मैं Click कर दूंगा और अभी जो है ये box की एप्लीकेशन पे जो है हमारा डेटा जा रहा है। ये देखिए यहाँ पर कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ गया है। तो अभी बता रहे कि फ़ाइल हमें कहाँ पे अपलोड करनी है, तो मैं इस वाले फोल्डर को सेलेक्ट करता हूँ और अपलोड यहाँ कर देता हूँ। ठीक है, तो अभी आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर अपलोड here पे जैसे मैंने Click किया है ये फाइल जो है वो अपलोड हो रही है। दोस्तों देखिए यहाँ पर जो रिमेनिंग MB है वो हो चुकी है। देखिए हमारा जो डॉक्यूमेंट है यानी कि हमारी जो वीडियो सक्सेसफुली अपडेट हो गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक बार मैं इसे बंद करके फिर से आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। वापस जैसे मैं सेटिंग में जाता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो स्टोरेज है वो यूसेज में लगभग 50 MB हो गया है। तो अगर मैं यहाँ पर जाके फिर से इसे डिलीट कर देता हूँ, ये देखिए, तो डिलीट करने के बाद जो हमारा स्पेस है वो वापस हमें रिकवर मिल जाता है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है इसमें। ये देखिए, तो जो हमने फाइल डिलीट करी थी उसका जो स्पेस था वो यहाँ पर माइनस हो गया है और यहाँ पर फिर से 30 MB के आसपास जो है 29.7 MB यहाँ पर दिखा रहा है। तो इस एप्लीकेशन में दोस्तों आप लगभग 200 तरह की फाइलें जो हैं ऐड कर सकते हो और साथ ही साथ यहाँ पर जो है आप लिंक भी क्रिएट कर सकते हो मल्टीपल फाइलों को सिंगल लिंक, और आप किसी को भी भेज सकते हो। और यहाँ पर 10 GB data आपको जो है यूज़ करने के लिए मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर इसकी लिमिट जो है वो 250 MB पर फाइल के हिसाब से लिमिट आपको मिलेगी, यानी कि आप 250 MB की फाइल्स जो है मल्टीपल इसमें जो है अपलोड कर सकते हो। और दोस्तों इसकी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी है कि जो भी फाइलें फॉर एग्जांपल जैसे मैंने ये वाली फाइल अगर मैं यहाँ से इसे शेयर करता हूँ कहीं पर भी, तो जैसे ये देखिए इनेबल लिंक शेयरिंग, तो जैसे मैं इस लिंक को शेयर करता हूँ तो मैं यहाँ पर ये ट्रैक भी कर सकता हूँ कि ये जो लिंक है किसने किसने ओपन करा है और किसके पास ये फाइल पहुँची है। मतलब आप ये भी चेक कर सकते हैं कि आपकी जो फाइल्स हैं जब भी आप लिंक किसी को सेंड करते हैं तो वो फाइल वहाँ पर उन्होंने ओपन करी है या फिर नहीं करी है, वो चीज़ भी आप यहाँ से ट्रैक कर सकते हो। दोस्तों हम अगले एप्लीकेशन की बात करेंगे जो कि हमारी गूगल की तरफ से गूगल फोटोज़। तो फाइनली गाइज यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं ऑलरेडी गूगल का जो है फ़ोटोज़ एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने जो है बैकअप और सिंक ये मैंने ऑन करा हुआ है। दोस्तों गूगल फ़ोटोज़ का जो सबसे अच्छा ऑप्शन मुझे ये लगता है कि आप यहीं ऑनलाइन जितना भी फ़ोटोज़ है उसे अपलोड भी कर सकते हो और इसका जो साइज़ आपको मिलेगा वो लगभग 15 GB आपको मिलता है, बट मेरे पास तो यहाँ पर ये अनलिमिटेड दिखाएगा क्योंकि अभी मैं गूगल पिक्सल डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि जो भी अपलोड फाइल्स वगैरह यहाँ पर आप करते हैं, मान लीजिए कोई भी फ़ोटोज़ आप इसमें अपलोड करते हैं या फिर वीडियोज़ अपलोड करते हैं, तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा जो बैकअप है ये ऑन है और ये फ़ोटोज़ मेरी सारी की सारी अपलोडेड हो चुकी हैं। इसकी अच्छी बात यह है कि मैं यहीं से ही इन्हें जो है एडिट कर सकता हूँ, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। अगर मुझे कोई भी फ़ोटो डाउनलोड करने से पहले एडिट करनी हो या फिर कोई भी करेक्शन करनी हो तो आप देख सकते हैं मैं यहीं से ही इसमें सारी चीज़ें कर सकता हूँ। ये जो चीज़ है गूगल फ़ोटोज़ के अंदर सबसे ज़्यादा यूनिक है। और दोस्तों गूगल फ़ोटोज़ का एक मुझे फंक्शन बहुत अच्छा लगा है। इसमें जब भी आप कोई भी फ़ोटोज़ पे, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हमने जो बैकअप है वो ऑन करा हुआ है, बट मान लीजिए अगर आपने बैकअप ऑन करा है तो जो भी मल्टीपल फ़ोटोज़ होगी, जो भी डुप्लीकेट फ़ोटो होंगी, वो ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा और एक ही फाइल को अपलोड करेगा। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है इसके अंदर। और दोस्तों इसके अंदर मुझे एक चीज़ अच्छी और लगी है कि इसके अंदर जो है आप फोल्डर सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको अपलोड करने हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बैकअप में जैसे मैं गया और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने डिवाइस की जितने भी फोल्डर्स हैं उनमें से सिर्फ पिक्सल और डाउनलोड फोल्डर को ही सेलेक्ट करा हुआ है। तो अगर मान लीजिए मैं जो भी पिक्सल से फ़ोटो लेता हूँ अपने पिक्सल 2 से तो वो अपलोड होंगी और जो डाउनलोड करूँगा वो अपलोड होंगी। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। यहाँ पर सारी चीज़ें अपलोड नहीं होंगी। मान लीजिए स्क्रीनशॉट भी अगर मुझे अपलोड करने हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस पर जैसे Click करूँगा और यहाँ पर बैकअप now पे Click कर दूँगा तो आप देख सकते हैं ये अपडेटिंग हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब जो है हमारा मूव टू फोल्डर आ रहा है। और अगर मैं कोई दूसरा स्क्रीनशॉट आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बैकअप now का ऑप्शन आ रहा है। मतलब जो हमारा पहले वाला स्क्रीनशॉट था वो अपलोड हो चुका है हमारे फ़ोटोज़ के सर्वर पे। तो दोस्तों ये तो रही हमारी फ़ोटोज़ की बात। अब गूगल की तरफ से एक चीज़ और आती है जो शायद आपने पहले भी देखी होगी, ये है google drive. तो ये चीज़ मुझे काफ़ी पसंद है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसमें कोई सी भी जो है फाइल्स जो है अपलोड कर सकते हो और इसका साइज़ भी मैटर नहीं करता। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं 15 GB का आपको जो है यहाँ पर लिमिट दी जाती है। तो यहाँ पर मल्टीपल कोई भी फाइल कितने भी GB के आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। मैंने बहुत सारी फाइलें जो है अपलोड करी हुई हैं। और इसकी भी मुझे सबसे अच्छी बात यह लगी है जब भी कोई फाइल आप डिलीट करते हैं इसमें से तो यहाँ पर जो फ्री स्पेस जो है वो आपको वापस मिल जाता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल इंटरफेस है और आपको सिर्फ अपलोड करने के लिए यहाँ पर प्लस पे Click करेंगे। प्लस पे जैसे ही आप Click करते हैं यहाँ पर सेम ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, स्कैन, अपलोड, सारी चीज़ें। तो जैसे ही आप अपलोड पे Click करते हैं तो ये ऑडियो वीडियो सारी चीज़ें आपसे पूछता है। तो मान लीजिए मैंने अभी वीडियो पे सेलेक्ट करा है, तो जैसे मैं इस पर Click करूँगा ये देखिए हमारी जो फाइल है वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों हमारी जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोड हो गई है, बहुत छोटी फाइल थी। तो google drive का सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि आप इसमें कोई भी जो है जो फाइल है उसका जो लिंक है वो लिंक शेयरिंग ऑन कर सकते हो। तो लिंक शेयरिंग जैसे आप ऑन करोगे उसके बाद यहाँ पर लिंक इसका कॉपी करोगे तो आप जब भी आप ये वाला जो लिंक है किसी को भी भेजोगे व्हाट्सएप पे या फिर मैसेज में, तो वो डायरेक्ट ही बंदा इस लिंक को जो है अपने ब्राउज़र पे ओपन करेगा। मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए अब आप जाएंगे किसी भी ब्राउज़र पे और इस लिंक को जो है पेस्ट करेंगे तो हमारी जो है कुछ इस तरह से जो है इंटरफेस आ जाएगा। ये देखिए जो हमने फ़ोटो अभी वहाँ पर अपलोड करी थी, यहीं पर वो फ़ोटो जो है ये डाउनलोड करने के लिए दिखा देगा। तो आप सिंपली इसे यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ एप्लीकेशन जो आपको बताई है ये हमेशा आपको यूज़ करनी चाहिए और बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है। इन्हें यूज़ करने के बाद आपकी जो फाइल या फिर कोई भी फ़ोटोज़ डिलीट होने का जो चांसेस होते हैं बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं और आप जो डेटा है अपना वो बहुत लंबे समय तक जो है सेव कर सकते हैं ऑनलाइन। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो आपका डेटा हो वो आप कंप्यूटर की हार्ड डिस्क के अंदर या फिर लैपटॉप में सेव करिए, क्योंकि दोस्तों जो हार्ड डिस्क या फिर जो हार्ड ड्राइव होती है वो बहुत ज़्यादा रिलायबल होती है रेदर देन मेमोरी कार्ड या फिर स्मार्टफोन।
तो दोस्तों hope you guys enjoy this video, please like this video और subscribe my channel. मैं आपके लिए ऐसी बहुत ज़बरदस्त वीडियोस लाता रहूँगा। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Bye for now, see you next time.
Got the sauce.